नवराती नौ रातों की ही क्यों होती है? नौ, इस नंबर को बुद्धिजिम और जैनिजिम, चाइनीज संस्रिती जैसे अन्य एशाई संस्रितियों में शुब माना गया है हमारी सनातन संस्रिती में भी नव ग्रह, नव रत्न, नव रस, शरीर के नव द्वार और नव दुर्गा को माना गया है गनित के अनुसार 9 सबसे बड़ा अंग है, जिसके हर माल्टिबिल के डिजिट्स को जोड़ा जाए तब भी 9 ही बनता है समय भी एक चक्र है और सत्य यूग, त्रेता यूग, द्वापर यूग और कल यूग की हुमन ये उसको जोड़ा जाए तब भी 9 ही बनता है एक बच्चा भी अपने मा के गर्भ में 9 महिने तक रहता है इस सबका यही मतलब है कि 9 मतलब समापन, कमप्लीशन, 9 के बाद फिर से एक आता है जहां से साइकल फिर शुरू होता है 9 सबसे बड़ा अंग है पर उसके बाद भी एक आता है जो नही संभावनाओं को दरशाता है और इसलिए नवरात्री को किसी भी नए काम की शुरूआत करने के लिए शुब माना गया है